दुनिया में अंगिनत लोग रहते हैं, फिर भी हर एक व्यक्ति का एक निजी अस्तित्व होता है। हर एक व्यक्ति एक स्वतंत्र व्यक्तित्व है। जनम लेते वक्ती अपनी क्षमत आएं, मर्याद आएं एवं सभाव की विशेष्टाओं से सजा हुआ एक अद्वितिय व्यक्तित्व। इंसान की गुणविशेष्टाओं को जानने के लिए वर्सों से नाडी परिक्षा या जनम कुंडली का अधा लिया जाता था। लेकिन आज की तारिक में हम लेकर आये हैं, इंसान की व्यक्तित्व के सभी पहलों के बारे में पूरी की पूरी एवं परसेंटेज की साथ जानकारी देने वाला एक अनोका शास्त्र। हाथ की उंगलियों के प्रिंट्स के जरिए इंसान के पूरे व्यक्तित्व का अनोका शास्त्र। गर्ब धारना होने के बाद लगबग 24 वे सप्ता में गर्ब के फिंगर्पिंट्स फॉर्म होने लगते हैं। उस समय गर्भवती मा की मानसिक्ता गर्भ में होने वाले फ्लूइड की एवं गर्भ की होने वाली मूवमेंट इन सभी के परिणाम सरूप फिंगरप्रिंट्स के अलग-अलग पैटन्स साकार होने लगते हैं। उसी की साथ साथ लेप ब्रेन एवं राइट ब्रेन की डेवलपमेंट होती रहती है। अलग-अलग उंग्लियों के पैटन्स ब्रेन के अलग-अलग पाड़ की डेवलपमेंट दर्शाते हैं। ये सभी प्रक्रियाएं गर्भावस्ता में ही होने के कारण जनम लेने वाले हर एक व्यक्ति के फिंगरप्रिंट्स अलग-अलग होते हैं। जुड़वा बच्चे जो भले ही शत प्रतिशत एक देसे क्यों न दिखते हो लेकिन उनके फिंगरप्रिंट्स एक देसे कभी नहीं होते। और ये जो फिंगरप्रिंट्स लेकर व्यक्ति जनम लेता है उनमें कभी भी कोई बदलाव नहीं आता। बढ़ती उम्र में उंगलियों का साइज अगर बढ़ा भी तो भी पैटर्न्स वही रहते हैं। और इसलिए डर्माइटोग्लाफिक्स का अनलेसिस में 95% से भी जादा अक्यूरसी पाई जाती है। डर्माइटोग्लाफिक्स चास्त्र के अधार पर किया जाने बला अनलेसिस मशूर अमेरिकन साइकोलोगिस्ट्र होवर्ड गादनर ने संचुधित किये हुए मुल्टिपल इंटेरिजिए की तेरी पर आधारी थाए। डर्र होवर्ड गादनर केते हैं। अर बस बिलकुल यही रवय था हमारे हिंजुस्तानी गुरुकूल एडूकाशन सिस्टम का। पिछले 20 साल से चलाये जा रहे विविव सोशल प्रोजेट्स के जरिए हम गुरुकूल एडूकेशन सिस्टम प्रमोट कर रहे हैं। और अब डर्माइटोग्लाफिक्स मल्टिपल इंटेलिजन्स एनलेसिस की टेकनोलोज से केवल हाथ की फिंगर्प्रिंट्स के उपर से व्यक्तित्व की सभी जानकारी पाना मुम्किन हो गया है। कुद्रतिक शमता और चाहत इनके मिलाव से हरे को अपने जीवन की दिशा चुनना और काम्याव होना ये आसान सा हो गया है। अब जरा आप सोचिये तो सही। आपको अगर आप ही में चुपी हुई अर्थ वितियों और शमताओं से परिचित किया जाये तो और वो भी कोई aptitude टेस्ट या personality टेस्ट लिये बिना। कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले जैसे हम अपनी आर्थी क्षमता का अंदाजा लेकर फिर कोई ठोस कदम उठाते हैं। वैसे ही हमारे जिंदिगी का सुहाना सफर तै करते वत अगर हमारी सोभाव की विशेस्ताएं एवं हमारी क्षमताओं से अगर हम वाकिभ है त तो कामयावी पाना बहुत आसान होता है क्यूंकि खुद की क्षमताओं को अच्छी तरह से जान लेना कामयावी की पहली सीड़ी है और क्षमताओं का सही इस्तेमाल करके नई नई चुनोतियों की तरफ उडान लेना यही सही माइने में कामयावी है आपकी लर्णिंग स्टैल किस टाइब की है आप कौन से क्षेतर में कामयाव हो सकते हैं आप किस विशे में अधिक प्रभावशाली है करियर बनाते वक्त आपको कौन-कौन सी चीज़े सीखना जरूरी है आप किस टाइप का जॉब या बिजनेस अच्छी तरह से कर सकते है या प्रचलिक जॉ में बद्धाव लाने के आपको जोर्रोत है यह सभी बाते बताने वाला डर्माइटोग्लैफिक्स मल्टिपल इंटेलिजन्स अनलेसिस का डिजिटल रिपोर्ट जनरेट करने के बाद हमारे एक्सपिरियंस कांसिलर्स जब साइन्टिफिक कांसिलिंग देते हैं तब वो सि है पूरे जीवन को दी गई दिशा मानो जन्म सही मायने में कृतार्थ करने का एक गुरुमंत्र आईए अपने जीवन के इस सुहाने सफर को सही धंग से समझ दीजिए और अपनी क्षमताओं का सही इस्तेमाल करके अपनी जिन्देगी को काम्याद इसे समारे झाल है